हेलो फ्रेंड्स, मैं वीरेंद्र कुमार उपाध्याय rb classes के यूट्यूब प्लेटफॉर्म से आपके लिए इंग्लिश की क्लास डे बाय डे लेके आते हैं और उसी सेशन में आपको noun एंड नंबर की ये सेकंड वीडियो लेके आए हैं, जिसमें हम आपको noun को थोड़ा अलग तरीके से पढ़ाएं पढ़ाएंगे, ठीक है ना। तो सभी एकदम ध्यानपूर्वक बोर्ड पे अपना ध्यान लाएं और कॉपी पेन ओपन कर लें और शुरू हो जाएं। हम आपको एक एक चीज़ बताना शुरू करते हैं। चलिए हम फर्स्ट स्लाइड को ओपन करते हैं। जैसा कि आप देख रहे हैं यहाँ पे सभी कॉपी पेन ओपन करें, देख रहे हैं यहाँ पे कंपाउंड noun है ना। कंपाउंड noun होता क्या है आज कुछ अलग बताएंगे आपको। यानी जब एक से अधिक वर्ड एक साथ मिलते हैं तो हमारे क्या कहलाते हैं, कंपाउंड वर्ड कहलाते हैं। क्या कहलाते हैं? Compound word. और वो कंपाउंड वर्ड यदि संज्ञा का भाव व्यक्त कर रहे हैं अर्थात noun का भाव व्यक्त कर रहे हैं तो वो हमारे कंपाउंड वर्ड क्या कहलाएंगे, कंपाउंड noun कहलाएंगे। क्या कहलाएंगे? Compound noun. तो यहाँ पे देखिएगा कंपाउंड noun बनाने का जो तरीका है हमारा वो कुछ इस तरीके से है। देखिएगा जो कंपाउंड noun बनाने का तरीका है हमारा वो सबसे पहले यहाँ पे देखिए डेफिनेशन लिखा हुआ है कि एक compound noun is a noun made up of two or more words. एक कंपाउंड noun ऐसा वर्ड होता है जो दो या दो से अधिक शब्दों से मिलकर बनता है। सभी ध्यानपूर्वक देखें, जिसको कहीं पे भी दिक्कत हो कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। देखिएगा जैसे यहाँ पे लिखा है क्या, टूथ और पेस्ट, ये दोनों वर्ड मिलकर क्या बने, टूथ पेस्ट, है ना, जो आप सुबह सुबह ब्रश करते हैं उसको, है ना। हेयर और उसके साथ जुड़ा है क्या, कट, हेयर कट, ये सारे वर्ड। वैसे आप देखिए डॉटर के साथ इन और लॉ, ये जुड़ करके बने क्या, डॉटर इन लॉ। तो आपने देखा कि ये दो वर्ड इसमें हैं, कितने हैं ध्यान से देखिएगा, इसमें जैसे दो वर्ड हैं और सॉरी तीन वर्ड हैं इसमें, इसमें दो वर्ड, इसमें दो वर्ड, यानी टूथ और पेस्ट, हेयर और कट, डॉटर इन और लॉ, ये देखिए एक से अधिक, दो या दो से अधिक वर्ड्स एक साथ जुड़ करके कंपाउंड noun बनाए हैं, ठीक है ना। सभी को समझ में आ रहा है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। चलिए आगे देखते हैं। Most of compound nouns can be formed as follows. जैसे नीचे मैंने कुछ मेथड्स लिखे हैं, आज से आपको रटने की जरूरत नहीं है। तो जैसे मैंने कुछ मेथड्स लिखा है उस तरीके से हम कंपाउंड noun का निर्माण करते हैं अर्थात बनाते हैं। तो यहाँ पे देखिएगा सबसे जो पहला तरीका है वो noun प्लस noun, यानी दो noun को एक साथ जोड़ करके, ध्यान से समझिएगा, noun plus noun that means दो noun को एक साथ जोड़ करके हम बनाते हैं क्या, कंपाउंड वर्ड बनाते हैं। यहाँ पे देखेंगे आप जैसे लिखा हुआ है क्या, Noun प्लस noun, तो रेलवे प्लस स्टेशन। यहाँ स्टेशन और रेलवे दोनों का दोनों क्या है, एक संज्ञा है, दोनों का दोनों क्या है, एक noun है। इन दोनों का एक में जोड़ करके बना क्या हमारा, रेलवे स्टेशन। क्या बना, रेलवे स्टेशन। क्या बना, रेलवे स्टेशन, है ना, ये एक वर्ड बना। तो यहाँ पे देखा रेलवे स्टेशन हमारा क्या है, कंपाउंड noun है, ठीक है ना। अब देखेंगे यहाँ पे इसको भी हम अलग कर सकते हैं, रेल है ना प्लस वे, यानी रेल का मार्ग। तो यहाँ पे आपने देखा दो या दो से अधिक वर्ड को मिला करके हम कंपाउंड वर्ड बनाते हैं। देखिए कंपाउंड वर्ड आपने सीख लिया तो टर्मिनोलॉजी के माध्यम से हम आपको antonym, synonyms, one word substitution, इन सबको सिखाएंगे, जिससे आप कुछ उसके रूट वर्ड या कुछ आंशिक पार्ट को देखकर ही पहचान जाएंगे कि ये आखिर कहाँ से रिलेटेड है, कैसा वर्ड है, ठीक है ना। चलिए दूसरा देखें हम noun प्लस एडजेक्टिव। क्या है भैया, noun प्लस एडजेक्टिव है। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, noun प्लस एडजेक्टिव मतलब noun के साथ एडजेक्टिव को जोड़ना, ठीक है ना। अब यहाँ देखें हैंड हमारा क्या है, noun है, और फुल मतलब भरा हुआ, अर्थात क्या है, ये एडजेक्टिव है। Noun और एडजेक्टिव दोनों को एक साथ अगर जोड़ें तो ये बनता है हमारा क्या, हैंडफुल। क्या बनता है, हैंडफुल। तो ये भैया हमारा क्या हुआ, कंपाउंड वर्ड हुआ। समझते चलिए सारे मेथड्स को। अभी हम ये सीखें कि कंपाउंड वर्ड बनाते आखिर कैसे हैं, फिर सारी बातें करेंगे। सभी लोग ध्यानपूर्वक देखें और समझते चलें। दूस-, तीसरा पॉइंट आप देखेंगे एडजेक्टिव प्लस noun, यानी विशेषण के साथ संज्ञा का प्रयोग। ब्लैक यहाँ पे क्या है, यानी एडजेक्टिव ऑफ क्वालिटी, यानी गुणवाचक विशेषण है, और बेरी यहाँ पे क्या है, noun है। इन दोनों को एक साथ मिलाएं तो बनेगा क्या, ब्लैकबेरी। क्या बनेगा, ब्लैकबेरी। समझते चलिएगा। तो यहाँ पे हमारा ब्लैकबेरी क्या बना, एक कंपाउंड वर्ड बना। ध्यान पूर्वक सभी देखेंगे। अगला देखिएगा, अभी और एक वर्ड है जैसे एडजेक्टिव प्लस noun, एक noun प्लस एडजेक्टिव और एडजेक्टिव प्लस noun सीख रहे थे हम। फुल प्लस मून, जिसको मिला के बनता है क्या, फुल मून, है ना। फुल मून जानते हैं आप लोग, जब चंद्रमा चौदहवें दिन या अमावस्या के दिन पूरा पूरा दिखता है उसी को हम फुल मून कहते हैं। तो यहाँ पे देखें आप फुल मून, ठीक है ना, सारी बातें क्लियर हो रही हैं। अब चौथा पॉइंट आप ध्यान से देखिएगा, वर्ब में आईएनजी, वर्ब में आईएनजी प्लस noun मिलकर भी बनते हैं कंपाउंड वर्ड। वर्ब में आईएनजी प्लस noun लगाकर बनता है कंपाउंड वर्ड। देखिएगा कैसे, यहाँ पे लिखा है हमने क्या, ब्रीकिंग। ब्रीक यहाँ पे भैया क्या है, वर्ब है। ब्रीक क्या है, वर्ब है। इसमें लगा क्या, आईएनजी, और हो गया क्या, verb, verb plus ING, verb plus ING. अब उसके बाद noun, यहाँ पे लिखा मैंने क्या, वाटर, यानी ब्रीकिंग वाटर, ठीक है ना। तो ये दोनों एक साथ मिलके क्या बन गए, ब्रीकिंग वाटर बन गए। क्या बन गए भैया, ब्रीकिंग वाटर। सभी ध्यानपूर्वक देखेंगे, सभी क्लास में शुरू से अंत तक बने रहेंगे तो ये संस्था इतना डिवोटेड है आप लोगों के प्रति कि आपको हीरा बना के छोड़ेगी। बस आप मेहनत करते रहें, बराबर हमसे जुड़े रहें और चैनल को लाइक सब्सक्राइब शेयर करते रहें, तभी हमारा परिवार बड़ा होगा, हमें उत्साह मिलेगा और हम बेहतर काम करने का प्रयास करेंगे। चलिए अगला ऐसे क्या है हमारा, स्विमिंग पूल। स्विम यहाँ पे वर्ब है, मैं यहाँ पे लिख दूं, देखिए स्विम यहाँ पे हमारा क्या है, वर्ब है, और यहाँ पे देखिएगा हमारा क्या है, आईएनजी इसमें जुड़ा हुआ है, प्लस पूल हमारा क्या है, noun है। इन सबको एक साथ जोड़ेंगे तो स्विमिंग, देखिए जहाँ पे हम आईएनजी जोड़ते हैं तो लास्ट के लेटर को डबल कर देते हैं, तो स्विमिंग पूल हो गया। क्या हो गया, स्विमिंग पूल। समझ में आ रहा ना सभी को? ये हमारा क्या हो गया, स्विमिंग पूल हो गया। तो इस तरीके से ये चार कॉन्सेप्ट हमने देखा इस स्लाइड पे। सभी स्क्रीनशॉट ले लें, फिर हम अगली स्लाइड को ओपन करते हैं। Just take screenshot. चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं हम। अगली स्लाइड हमारी है, अब देखिएगा यहाँ पे अगली स्लाइड पे आप फोकस करिए, वन सेकेंड, सभी क्लास में बने रहें। अब अगली स्लाइड को हमने ओपन किया, ध्यान से देखिएगा यहाँ पे noun के साथ वर्ब, अभी वर्ब प्लस आईएनजी था, जैसे स्विमिंग पूल, ब्रेकिंग वाटर है ना, वाटरिंग प्लांट, तो ऐसे बहुत सारे noun आपको मैंने बताया था क्या, वर्ब में आईएनजी उसके बाद noun. अब हम बताएंगे Noun पहले, ध्यान से समझिएगा, अब हम बताएंगे आपको, noun पहले वर्ब में आईएनजी बाद में लगकर बनने वाले कंपाउंड वर्ड। तो ध्यान से देखिएगा भैया, यहाँ पे हमारा जो है noun क्या है, हेयर है ना, हेयर, और उसके बाद उसमें जुड़ा क्या, कट। कट मतलब काटना, ये हमारा वर्ब है, ध्यानपूर्वक आप देखेंगे। और इसमें लगा क्या, आईएनजी, यानी कि कटिंग। हेयर noun हो गया, ध्यान से समझिएगा, ये वर्ब हो गया और इसमें आईएनजी पार्टिसिपल बनाने के लिए देखिए, तो ये तीनों चीजें हमारी है ना, noun वर्ब प्लस आईएनजी। तो इस तरीके से भी वर्ड देखिए, जितने भी प्रोसेस हैं कंपाउंड वर्ड बनाने के, वो सारे प्रोसेस हम आपके सामने चर्चा करेंगे। आप इसे नोट और स्क्रीनशॉट कर लेते चलें, वीडियो में शुरू से अंत तक बने। नाइस सर ऐसे कह के निकल जाना थोड़ा दुखदाई होता है मेरे लिए, इसलिए क्लास में आप शुरू से अंत तक बने रहें, कुछ सीखना हो तो। तो ध्यान से देखें, अब यहाँ पे हेयर को हमने लिया, अब कंपाउंड वर्ड बना रहे हैं, कट लिया, लेकिन आईएनजी जुड़ते समय लास्ट में कॉन्सोनेंट हो तो डबल कर देते हैं, आपको पता है। हेयर कटिंग, ये हमारा क्या हो गया, कंपाउंड वर्ड हो गया। ध्यान पूर्वक देखते चलिए सभी लोग। अब उसके बाद वर्ब प्लस प्रीपोजिशन है ना, वर्ब प्लस प्रीपोजिशन। तो यहाँ पे देख रहे हैं आप, वर्ब है चेक और इन इसके साथ प्रीपोजिशन है चेक इन। इसका जो है क्या होगा कंपाउंड वर्ड, चेक इन, इसमें हाइफन लग के बनेगा चेक इन। बातें समझ में आ रही सबको? तो चेक, एक सेकंड सॉरी, हाँ, तो यहाँ पे देखिएगा चेक इन है ना, चेक इन, तो ये जो है हमारा बना क्या, वर्ब चेक करना, जांच पड़ताल करना, इन हमारा प्रीपोजिशन से मिलके बना, तो चेक इन। तो यहाँ पे चेक इन का क्या हुआ, हमारा सिक्स्थ रूल फॉलो किया वर्ब के साथ प्रीपोजिशन। अगला देखेंगे noun के साथ प्रीपोजिशन। क्या भैया, noun के साथ प्रीपोजिशन लगा करके कैसे हम कंपाउंड वर्ड बनाते हैं। जैसे क्या है यहाँ देखिएगा, पासर्स बाई, पासर्स बाई राहगीर है ना, पासर्स बाई राहगीर। यहाँ पे पासर्स हमारा क्या है, ध्यान से समझिएगा, पासर्स हमारा पासर्स हमारा क्या है, पासर राहगीर है ना, पासर्स बाई, ये दोनों वर्ड मिलकर क्या बनते हैं हमारे, कंपाउंड वर्ड बने, Noun प्लस प्रीपोजिशन। सारी बातें समझ में आ रही ना सभी को? तो एक बार अपना चैनल सभी लाइक करेंगे और शेयर करेंगे, ठीक है ना। फैमिली बढ़ाएं, please increase the population of the particular channel RB classes, है ना। RB classes के चैनल की पॉपुलेशन को बढ़ाएं, जनसंख्या बढ़ाएं। अब जनसंख्या का तात्पर्य और कहीं ना ले जाएं, बस यहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट की बात हो रही है, ठीक है ना। चलिए अब अंडर क्या है भैया, प्रीपोजिशन है। ग्राउंड मतलब जमीन या धरती, नीचे यानी कि क्या हुआ हमारा, Noun हुआ, तो प्रीपोजिशन प्लस Noun. समझ में आ रही बात? ये तरीका है आपका कंपाउंड वर्ड बनाने का, कंपाउंड Noun बनाने का। जब हम कंपाउंड Noun बनाना सीख लेंगे तो उस पर कंसेप्चुअल बात करने में थोड़ा आसानी होगी। चलिए now come to the point. हमारा नाइन्थ नंबर है noun plus preposition plus noun, यानी संज्ञा होगा, उसके बाद प्रीपोजिशन होगा, फिर हमारा क्या होगा, Noun होगा। यहाँ पे देख रहे हैं ना आप, सभी को दिख रहा है क्लियरली। यहाँ पे देख रहे हैं आप क्या है, फादर। यहाँ पे देख रहे हैं आप क्या है, इन, है ना, क्या है भैया, फादर इन, और उसके बाद क्या है, सॉरी, हाँ, फादर इन लॉ, है ना। तो ये फादर क्या है यहाँ पे, Noun है। फादर क्या है, Noun है। इन हमारा क्या है, इन हमारा क्या है, प्रीपोजिशन है। इन क्या है, प्रीपोजिशन है। ध्यान से देखिएगा, इन हमारा प्रीपोजिशन है, फिर से ला हमारा Noun है, तो N P R E and N, N P R E and यानी Noun प्रीपोजिशन प्लस Noun मिलके बनते क्या, कंपाउंड वर्ड। तो आपने नाइन मेथड्स सीखे। हाउ मैनी, नाइन तरीका आपने सीखा कंपाउंड वर्ड बनाने का। सभी को डाउट क्लियर हो गया हो तो एक बार एस जरूर लिखिएगा कमेंट में। मैं प्रीमियर टाइम पे पूरा देखता रहता हूँ कि कौन क्या कर रहा है, कौन क्या नहीं कर रहा है। जान लो वही आपका लाइव लाइव सेशन है, ठीक है ना। हालांकि मैं आप लोगों के रिक्वेस्ट पे बिल्कुल जो है लाइव आने वाला ही हूँ, आप टेंशन ना रहे। थोड़ा टाइम शेड्यूल सेट हो जाए ऑफलाइन का भी क्लास का, तो सारी आपकी मांगे पूरी होंगी। यहाँ पे देखिए, as you can see from example above some compound nouns are.
Spelled as one word. तो सारे कंपाउंड वर्ड्स जो अभी आपने देखा ये वन वर्ड में स्पेल्ड हैं, जैसे हैंडफुल है ना, but other within the hyphen, और बहुत सारे कुछ ऐसे हैं जो हाइफन के साथ में हैं। किसके साथ में हैं? हाइफन के साथ में हैं। वन सेकेंड ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे जैसे फादर है, इसके साथ इन हाइफन लगा, फिर देखिए हाइफन लगा, फिर हमारा ये है। तो यहाँ पे आपने देखा कि कुछ ऐसे नाउन्स हैं जिनको हमने एक वर्ड में लिख लिया। कंपाउंड बनाते समय बहुत सारे ऐसे noun हैं एक वर्ड में लिख दिया गया है, हेयर कटिंग, ड्रिंकिंग वाटर, और कुछ ऐसे आपने देखा जिनको हमने हाइफन के माध्यम से व्यक्त किया है, passers by, father in law, mother in law, ये सारे हमने हाइफन के माध्यम से, हाइफन साइन जानते हैं ना आप लोग, इसको हम हाइफन बोलते हैं, कुछ तो हाइफन साइन से हमने व्यक्त किया है। आप मेहनत से पढ़िए, किसी भी चैनल पे इस तरीके से आपको एसटीडी मटेरियल प्रोवाइड नहीं होगा इतना मेहनत करके। हम लोग भी देखते हैं बहुत सारे टीचर्स को, लेकिन कौन टीचर केवल अर्थ पे डिपेंड है कि पैसे आए, कौन टीचर है कि हमारा छात्र सफल हो। तो आपको rb classes पे मिलेंगे वे सारे टीचर जो आपके लिए जीते हैं, आपके लिए सोते हैं, आपके लिए जगते हैं, ठीक है ना। चलिए now come to the point, हम अगली स्लाइड पे चलते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, नेक्स्ट स्लाइड हमारी क्या है, इस पे आप लोग फोकस करें। Forming of plural of compound words. तो अब हम इसमें सीखेंगे कंपाउंड वर्ड का प्लूरल बनाना। क्या सीखेंगे भैया? कंपाउंड वर्ड का प्लूरल बनाना। तो आपको पता है कि compound word generally formed by adding s to the end of nouns, है ना, या फिर by adding s to the principal noun. भैया देखिए थोड़ा इंग्लिश में नोट्स मिल रहे हैं, इसके लिए डरे नहीं आप लोग, मैं इनफ हिंदी में एक्सप्लेन कर देता हूं कि कंपाउंड noun में प्रायः, कंपाउंड noun में प्रायः हेड वर्ड में, प्रधान शब्द में एस जोड़कर प्लूरल बनाते हैं। तो अब प्रधान शब्द हम आपको पहचान कराएंगे कुछ एग्जाम्पल्स के माध्यम से, और यही प्रधान वर्ड जो है हमारे सिग्निफिकेंट वर्ड भी कहलाते हैं, है ना। चलिए तो यहाँ पे हम देखते हैं कुछ उदाहरण के माध्यम से आखिर है बातें क्या। Noun प्लस noun, सबसे पहले जब संज्ञा के साथ में संज्ञा दिया हो, एक संज्ञा के साथ में जब दूसरी संज्ञा दिया हो, तो ऐसे को प्लूरल बनाते समय हम उसके प्रधान शब्द को देखते हैं। देखिए पहला वर्ड दिया है कार, दूसरा दिया है पार्क्स।
पार्क्स मतलब एक ऐसा उद्यान है, मान लीजिए बाउंड्री में घिरा हुआ है, सपोज that मेरा बहुत ज़्यादा बढ़िया आर्ट नहीं, लेकिन मैं आपको समझाने का प्रयास करूंगा। ऐसे है तो यहाँ पे आपने क्या ले गया, एक कार आप ले गए, क्या ले गए भैया, एक कार ले गए। अब कार को आपने यहाँ पे क्या किया, पार्क किया, है ना, कार को आपने पार्क किया। तो अब देखिएगा यहाँ पे प्रधान क्या है, कार है कि पार्क है, कैसे हम आइडेंटिफाई करें। जो कार्यरत होगा वो प्रधान होगा। मैं अभी आपको पढ़ा रहा हूं, मैं क्या हूं, प्रधान हूं। कहां पे पढ़ा रहा हूं, यूट्यूब चैनल पे। यूट्यूब चैनल हम पर आश्रित है, मैं नहीं पढ़ाऊंगा तो चलेगा नहीं, मैं और कहीं पढ़ा सकता हूं, मैं और कई प्लेटफॉर्म्स है, offline online, there are different types of platform on which we can teach, हम पढ़ा सकते हैं। लेकिन यूट्यूब जो है, अगर कोई उस पर गाना गाने वाला पढ़ाने वाला नहीं होगा तो वो बेकार है। तो इसका मतलब पार्क में अगर कार नहीं आई तो कार पार्क नहीं, पार्क पार्क नहीं कहलाएगी, फालतू की जमीन कहलाएगी। यानी हेड वर्ड क्या है हमारा, सॉरी, पार्क में कार नहीं आएगी, सॉरी कार के लिए पार्क आवश्यक है, माफी चाहेंगे, कार के लिए पार्क आवश्यक है, ठीक है ना। तो अगर पार्क नहीं होगा तो कार नहीं खड़ा होगा, कार का काम नहीं होगा। माफी चाहेंगे, मैंने उल्टा बोल दिया कि कार पार्क नहीं होगा तो कार नहीं खड़ा होगा, ठीक है ना। Don't laugh, हंसी नहीं हो जाता है छोटी मोटी गलतियां, ठीक है ना। कार पार्क नहीं होगा तो कार नहीं खड़ा होगा, यानी कि कार आश्रित है पार्क पर, रोड पे खड़ी कर दिए तो उठा ले जाएंगे म्यूनिसिपल वाले और उसको चालान कर देंगे, है ना। तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, हेड वर्ड हमारा क्या हो गया, पार्क्स। तो हम इसका प्लूरल बनाएंगे car parks. Black board, black adjective है और बोर्ड है ना, ब्लैक काला रंग का अगर देखें, ध्यान दीजिएगा, ब्लैक बोर्ड एक में मिलने के बाद Noun हो जाएगा। ब्लैक हमारा एडजेक्टिव है, ब्लैक हमारा जो है क्या है, Noun भी है। जब काला रंग हम ले लें तो हमारा वो क्या हो जाएगा, काला रंग यानी पाउडर वाला, तो वो Noun है। और जब तक हम केवल उसको एक विशेषण के रूप में किसी चीज को क्वालिफाई कराने के लिए बोलें तो वो एडजेक्टिव है। जैसे बोर्ड हमारा Noun है और ब्लैक बोर्ड दोनों एक चीज होता है। नहीं तो आप कहोगे सर जी जो है ये तो इसकी विशेषता बतला नहीं रहे। जैसे मैं मोटा हूं, मैं मोटा हूं तो यहाँ पे जो मैं हूं अर्थात वीरेंद्र उपाध्याय, ये मोटे हैं तो मोटा हमारा विशेषण हो सकता है।
ठीक, मोटा हमारा विशेषण है। और लेकिन जैसे बोर्ड काला है तो उसका स्वभाव है, सार्वभौम है कि बोर्ड ब्लैक ही होता है, यूनिवर्सल है। सो here is noun, ठीक है ना। तो हमने यहाँ पे बोर्ड्स को क्या बनाया, प्लूरल बनाया, ठीक है ना। ध्यान से देखिएगा, अगले में देखेंगे आप मदर्स इन, मदर इन ला, तो यहाँ पे माता क्या है, हेडवर्ड है, तो mothers in law. Taxi driver, अब टैक्सी निर्भर है किस पे, ड्राइवर पर, तो टैक्सी ड्राइवर्स, तो हेडवर्ड को हम प्लूरल बनाएंगे यहाँ पे। यहाँ देखिएगा, यहाँ पे जो वर्ड था, एक सेकंड ध्यान देंगे, यहाँ पे था क्या, मेड सर्वेंट था, ध्यान दीजिएगा बेटा, यहाँ पे मेड सर्वेंट था, जिसका प्लूरल होगा क्या, जिसका प्लूरल होगा क्या, ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे मेड सर्वेंट था, जिसका प्लूरल क्या होगा, मेड सर्वेंट्स। क्या होगा, यहाँ पे मेड सर्वेंट था, मिट गया है, थोड़ा ध्यान दे, देंगे आप लोग। अच्छा इधर दिया हुआ है, सॉरी इधर दिया हुआ है, तो ध्यान से देखिएगा आप लोग, इधर दिया हुआ है मेड सर्वेंट, क्या दिया है ध्यान से पढ़िए, यहाँ पे दिया हुआ है क्या, मेड सर्वेंट, इसका क्या हो जाएगा, मेड सर्वेंट्स हो जाएगा। मेड यहाँ से, सर्वेंट्स यहाँ से, स्लाइड थोड़ा मिसमैच हुई है, इसके लिए हम आप सभी से माफ़ी चाहेंगे और इसको ध्यान से देखिएगा। बॉय फ्रेंड, तो बॉय फ्रेंड्स, तो आपने देखा दो noun जब एक साथ जुड़े हों तो उनके प्रधान वर्ड में, यानी कि मेन वर्ड में, हेड वर्ड में, सिग्निफिकेंट वर्ड में एस लगा के प्लूरल बनाते हैं। समझ में आ गई बात? स्क्रीनशॉट लें इसका। देखिए अगर मैं कभी भूल जाता हूं स्क्रीनशॉट लेने, मतलब बोलने के लिए, तो आप ध्यान रहे कि आप लोग वीडियो को पॉज करके ले लिया करिए। चलिए मैं अगले का दे दे रहा हूँ, ले लीजिए इसका स्क्रीनशॉट, पहले का मैंने दिया था, इसका ले लीजिए, हो गया ना। चलिए फिर अगला, इसका तो आपने ले लिया, पूरा समय दिए थे। फिर अगली स्लाइड पे चलते हैं। यहाँ पे आपने देखा जैसे हमारा हैंड फुल है, मून फुल है, ट्रक फुल है, स्पून फुल है, may have two possible plurals. इस तरीके के जो वर्ड हैं इनके पास दो संभावित बहुवचन बन सकते हैं। कितने? दो संभावित बहुवचन, यानी कि दो प्लूरल बन सकते हैं। जैसे आपने देखा एक तो यस ऐड करके, क्या ऐड करके, एक तो यस ऐड करके, एक जो है आपका मतलब यस तो दोनों में ऐड होगा, एक तो आपका जैसे हेड वर्ड है या noun है, एक तो noun में ध्यान दीजिएगा, एक तो Noun में यस ऐड करके या फिर दूसरा फुल एडजेक्टिव में यस ऐड करके। फुल एडजेक्टिव में देखिए जब यस ऐड होगा तो ये हट जाएगा, इस बात पे ध्यान रखिएगा। अगर ये फुल का जब यस ऐड करेंगे या फिर इसे हम Noun में ऐड करेंगे जब, तो इसका लास्ट वाला यल हट जाता है, तो ध्यान दीजिएगा। अब आपने देखा यहाँ ट्रक फुल, तो इसका प्लूरल दो तरीके से होता है। एक क्या, ट्रक फुल्स, मैंने बताया था ना एक यल हट जाएगा वहां पे लगेगा यस। दूसरा देखिएगा ट्रक्स फुल, तो ट्रक में लगा। तो ये कुछ ऐसे Noun हैं जिनके दो पॉसिबल प्लूरल बनते हैं। यहाँ पे आपको हेडवर्ड पहचानने की जरूरत नहीं है, ये कुछ चंद शब्द हैं जो आपके एग्जाम के एग्जाम के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। और ये ध्यान में रहे हमसे पढ़ते समय, जो मैंने लिखा दिया, जो समझा दिया, उससे बाहर परीक्षा में नहीं आएगा, क्योंकि मैं एज पॉसिबल एज बहुत ज़्यादा अपना syllabus construct sorry expanded form में पढ़ाने का प्रयास करता हूँ, बड़े तरीके से, अच्छे तरीके से, व्यापक तरीके से, विस्तार तरीके से पढ़ाने का प्रयास करता हूँ। तो अब ये जान लीजिए कहाँ से आएगा, एग्जामिनर सोच नहीं पाएगा कि मैं इस बंदे को कहाँ से प्रश्न दूँ, ये तो rb classes में पढ़ा हुआ है तो सारा पढ़ लिया है, है ना। तो इस तरीके से हमारी सोच होती है आपको पढ़ाने का। चलिए, माउथ फुल, सभी स्क्रीन को देखें, ऑब्जर्व करें। तो मैंने माउथ फुल का भी एक माउथ फुल्स एंड एक माउथ्स फुल, दो दो बनाए। आपका आ, क्या है बकेट फुल, तो एक हमने बताया क्या बकेट फुल्स और दूसरा बकेट बकेट्स फुल। तीसरा आपका जैसे यहाँ पे है कप फुल, एक होगा इसका कप फुल्स और दूसरा होगा कप्स फुल। तो ध्यान दीजिएगा, ये कुछ चंद शब्द हैं जिन पे आपको विशेष ध्यान देना है। स्पून फुल का दो प्लूरल होगा, एक स्पून्स फुल और दूसरा क्या स्पून फुल्स। तो आप एकदम ध्यान देंगे पूरे इस स्लाइड पे, अच्छे तरीके से समझेंगे आप। एक बार जो आप स्क्रीनशॉट लेते हैं उसको एक बार देख लें, वीडियो खत्म होने के बाद एक बार देख लें, नहीं समझ में आया दोबारा देख लें, जीवन में कभी नहीं भूलेगा, ये मेरा दावा है, ठीक है ना। चलिए now come to the next point, अगले बिंदु पर चलते हैं हम। सभी ध्यान से देखें, Compound noun ending in a preposition, यानी कि ऐसे कंपाउंड Noun जो प्रीपोजिशन से एंड होते हैं, ध्यान दीजिएगा, ऐसे कंपाउंड Noun जो प्रीपोजिशन से एंड होते हैं, यानी जिनके लास्ट में प्रीपोजिशन आता है, ऐसे कंपाउंड वर्ड जिनके एंड में क्या आता है, बोलो भाई क्या आता है, जिनके एंड में प्रीपोजिशन आता है उसका प्लूरल हम बनाते कैसे हैं, उनके हेड वर्ड में यानी Noun में, प्रीपोजिशन में नहीं लगाएंगे। लगता है मैं दिखाऊंगा, लेकिन यहां पे प्रीपोजिशन में नहीं लगाएंगे, उसके Noun में हम एस लगा करके क्या बना देंगे, प्लूरल बना देंगे। तो ध्यान दीजिएगा, ये दो वर्ड पर आप बिल्कुल नहीं ध्यान देंगे।
इन दो वर्ड पे बिल्कुल नहीं ध्यान देंगे, आगे ये मिलेगा आपको। तो यहाँ पे देखा आपने passers by, hangers on, lookers on, check in पीछे देखा था, चेक इन पीछे देखा था। तो ये सारे noun ऐसे हैं जिनके प्लूरल बनाते समय, भैया ध्यान दीजिएगा, जिनका प्लूरल बनाते समय हम इनके हेड वर्ड में प्रधान शब्द में यस जोड़ करके प्लूरल बना लेते हैं, इनके प्रधान शब्द में यस जोड़कर प्लूरल बना देते हैं। ऐसे noun जो संज्ञा तथा अव्यय यानी प्रीपोजिशन से मिलकर बने हों, उनमें हम केवल संज्ञा में यस लगाकर बहुवचन बनाते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, फटाक से स्क्रीनशॉट लें, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। ध्यान दें, जल्दी से स्क्रीनशॉट लें, नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। और बस दस पाँच मिनट और आप सब्र किए रहें, हो गया ना, सभी स्क्रीनशॉट ले लें तुरंत। और मैं चलता हूं अगली स्लाइड पे। अगली स्लाइड क्या है आपका, when neither element of a compound is noun the plural is found by adding s. हम एस जोड़कर कब बनाते हैं, तो यहाँ ध्यान दीजिएगा, बहुत सारे ऐसे नाउन्स हैं जिनमें हम एस जोड़कर बनाते हैं। वन सेकेंड, सभी ध्यान देंगे। यानी the compound noun grown up is made of word, जैसे ग्रो के साथ हमारा क्या लगा है, अप लगा है। गो के साथ, यानी जब आपका यहाँ पे वर्ब प्लस, ध्यान दीजिएगा, जब आपका verb plus preposition, verb plus preposition आया हो तो हम वहां पे प्रीपोजिशन में यस लगाकर, किसमें, प्रीपोजिशन में, ध्यान से देखिएगा, प्रीपोजिशन में यस लगा करके प्लूरल बनाते हैं। प्रीवियस रूल्स बताते समय मैंने बताया था ना, अभी बताएंगे। जो लुकर्स ऑन था, चेक इन था, पासर्स बाई था, हैंगर ऑन था, तो मैंने बताया ना कि hangers on, lookers on, passers by, checks in, इसमें लगेगा, कब प्रीपोजिशन में लगेगा, उसका रिजल्ट आपके सामने है। ध्यान से देखिएगा, आप सभी वीडियो में बने रहे। तो यहाँ पे देखिए, grown up, growns up, go between, go betweens, check in, check ins, higher ups, higher ups, also ran and also ran. ये मुझे एक नया वर्ड लगा कि आल्सो रैन बच्चों को नहीं पता होगा। तो आल्सो रैन का मतलब यहाँ पे स्पष्ट तरीके से लिखा है, चुनावी आदि स्पर्धा में, सॉरी, चुनावी आदि स्पर्धा में असफल रहने वाला व्यक्ति आल्सो रैन कहलाता है। तो ध्यान दीजिएगा, सभी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें और इस वीडियो पे तुरंत तुरंत इसका भी स्क्रीनशॉट लें, फटाक से पढ़ें। जहाँ पे भी कंफ्यूजन होगा, देखिए जहाँ पे भी आपको कंफ्यूजन हो तुरंत आप कमेंट बॉक्स में लिखें, उसका हम निदान करेंगे, ठीक है ना। हो गया, चलिए अगली स्लाइड पे चलते हैं।
Now come to the next slide. ये आपकी नेक्स्ट स्लाइड है। थोड़ा इसमें आप देख पा रहे होंगे थोड़ा एरर हुआ है कि स्लाइड कहीं बड़ी कहीं छोटी हो गई है, टाइपिंग मिस्टेक है, इसको हम देखेंगे नेक्स्ट टाइप से ऐसा नहीं होगा, इसके लिए हम आपसे क्षमा प्रार्थी हैं। चलिए, when the compound words formed using by man and women, जब कंपाउंड Noun जो है मैन और वुमेन लगा के बनता हो तो अब हम उसका प्लूरल बनाते समय क्या करते हैं, लास्ट वर्ड में के इनसाइड या मैन वुमेन के इनसाइड वाबेल में चेंज करते हैं। तो ध्यान दीजिएगा, कहोगे सर ये इस पे अभी फोकस नहीं करेंगे आप, इसके पहले आपने देखा था क्या, जैसे इनसाइड वाबेल को चेंज करके और लास्ट में यस जोड़ देते हैं। सही है, बिल्कुल ध्यान दें कि जब हमारा कोई Noun मैन और वुमेन से लिखकर बना हो, किससे लगकर बना हो, मैन और वुमेन से लगकर बना हो कोई Noun, तो उसमें हम क्या करेंगे, लास्ट वर्ड में यस लगाएंगे और मैन और वुमेन के इनसाइड वाबेल को चेंज करके प्लूरल बनाते हैं। ध्यान से देखिएगा क्या करेंगे, लास्ट वाले में मैंने यहाँ लास्ट लिखा, लास्ट मतलब कंपाउंड वर्ड का लास्ट लेटर, और यहाँ लिखा मैंने क्या, यहाँ मैंने लिखा फर्स्ट, क्या लिखा, फर्स्ट लिखा, फर्स्ट के इनसाइड वाबेल, फर्स्ट के इनसाइड वाबेल को चेंज करके प्लूरल बनाते हैं। यहाँ पे देख लीजिए, मैन और वुमेन से जुड़कर बने वाले Noun में, मैन और वुमेन से मिलकर बनने वाले कंपाउंड Noun में क्या करते हैं भैया, इनसाइड वाबेल में परिवर्तन प्लस लास्ट वाले में यस। यहाँ पे ध्यान दीजिएगा, यहाँ ई होगा, इनसाइड वाबेल में परिवर्तन प्लस लास्ट में हम यस करके जोड़ते हैं, ठीक है ना। इनसाइड वाबेल में परिवर्तन और लास्ट में हम क्या करते हैं, यस लगाकर प्लूरल बनाते हैं। अब यहाँ पे देखिएगा कुछ ऐसे इसके अपवाद हैं या नोट्स लिखा हुआ है। अब कहोगे sir ji man eater, man lover, मानव प्रेमी, मानव भक्षी, वुमेन हेटर, स्त्री द्वेषी, स्त्री विरोधी। अब ऐसे Noun में हम क्या करते हैं, ऐसे Noun में ध्यान दीजिएगा, केवल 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 यहां पर हम लास्ट लेटर में यस जोड़ते हैं। केवल क्या करते हैं, लास्ट लेटर में यस जोड़ते हैं। ध्यान से समझिएगा, जहां ये कुछ नोट है, एग्जाम्पल है कि ये कुछ ऐसे कंपाउंड Noun हैं जिनका प्लूरल बनाते समय हम क्या करते हैं कि केवल लास्ट लेटर में यस लगाते हैं। अब पता कैसे चले कि सर आपने बताया मैन और वुमेन से लगने वाले Noun में मैन और वुमेन के इनसाइड वॉवेल को चेंज करते हैं तथा लास्ट वाले लेटर में यस लगाते हैं, यहाँ आखिर कैसे पहचानेंगे, कैसे? ध्यान दीजिएगा, ऐसे पहचानेंगे जब पहला Noun दूसरे को डिटरमाइन करता हो।
उसी नाम से वो जाना जाता हो। डिटरमाइन मतलब एक व्यक्तिगत पहचान बना देता हो। जैसे मैं मानव प्रेमी हूं, मैन लवर हूं, तो मेरा एक नेचर है, प्रवृत्ति है, डिटरमाइन हो गया मैं। तो यहाँ पे ऐसी चीज़ों में हम क्या करेंगे, लास्ट लेटर में यस लगाएंगे, मैन और वुमेन में कोई चेंजेस नहीं करेंगे। तो ध्यानपूर्वक सभी लोग क्लास को देखें, स्क्रीनशॉट लें इसका, ले लिया ना सभी ने। चलिए हम अगली स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड, नेक्स्ट स्लाइड जैसे प्रीपोजिशन प्लस, उधर हमने बताया था आपको noun प्लस प्रीपोजिशन प्लस जो है noun, तो ऐसे वर्ड्स में हम क्या करते हैं, केवल हेड वर्ड, यहाँ पे हम देखेंगे क्या, हेड वर्ड का ही हम प्लूरल बनाते हैं। जैसे हमारा क्या है, हेड वर्ड का ही प्लूरल बनाते हैं, ध्यान से देखिएगा। और वो हेड वर्ड हमारे क्या हैं, सभी ध्यान से देखेंगे। अब इस हेड वर्ड का प्लूरल बनाते हैं, जैसे फादर इन लॉ है तो फादर हेड वर्ड है, मदर हेड वर्ड है, कमांडर हेड वर्ड है, डाटर हेड वर्ड है। तो इनमें हम जो है क्या करेंगे, यस लगा के प्लूरल बनाएंगे। फादर इन लॉ का fathers in law, mother in law का mothers in law, son in law का सन सन्स इन लॉ, है ना। बात समझ में आई कि नहीं आई? इस तरीके से man of war, man of war, mother, है ना। और फिर जो है मदर इन लॉ तो mothers in law, women of war, women of war. तो आपने देखा केवल हम प्रधान यानी हेड वर्ड का ही प्लूरल बनाते हैं। तो ध्यान से समझिएगा, जब जो है noun प्रीपोजिशन फिर noun जुड़ के आया हो तो जो हेड वर्ड होगा उसी का प्लूरल बनाएंगे। बाकी जो मैंने प्रीवियस वीडियो में noun एंड नंबर पढ़ाया उसी कॉन्सेप्ट को फॉलो करेंगे, ठीक है ना। चलिए ये लास्ट पॉइंट है आपका, यहाँ पे दिया है कि कुछ ऐसे noun और हैं, ध्यान से समझिएगा, कुछ ऐसे noun हैं जिनका कंपाउंड बनाते, प्लूरल बनाते समय हम दो तरीके से प्लूरल बना सकते हैं। जैसे हैंडफुल वगैरह वाला था, ये दो noun अत्यंत इंपॉर्टेंट है परीक्षा के दृष्टि से, तो ध्यान दीजिएगा। इनमें भी हम दो तरीके से प्लूरल बनाते हैं। जैसे गवर्नर है तो गवर्नर्स और जनरल्स दोनों बना सकते हैं, एक भी बना सकते हैं, ध्यान दीजिएगा। मतलब दोनों त, इस चाहे इस तरफ का प्लूरल बनाएं चाहे इस तरफ का, यानी दोनों पार्ट्स का। ये दो ऐसे कंपाउंड noun हैं जिनके दोनों पार्ट्स का प्लूरल बना सकते हैं। जैसे जन, गवर्नर जनरल है ना, तो एक बार आप चाहे गवर्नर का प्लूरल बनाओ, जनरल को ऐसे छोड़ दो तो भी बहुवचन होगा। दूसरी बार चाहे जनरल को बहुवचन बनाओ, गवर्नर्स को ऐसे छोड़ दो तब भी प्लूरल होगा। बातें सभी को समझ में आ रही ना। जैसे आप अटॉर्नी को एक बार प्लूरल बना लो अटॉर्नीज, उसके बाद लिखो जनरल, और चाहे लिखो अटॉर्नी और जनरल को बना लो जनरल्स, ठीक है ना। यहाँ पे आपको दूसरा नहीं दिख रहा है, मैं लिख दे रहा हूं, यहाँ ध्यान दीजिएगा, अटॉर्नी।
तो अटॉर्नी में यस लगाओ और यहाँ जनरल लिखो। क्या लिखो? अटॉर्नी में यस लगाओ और जनरल लिखो। सभी को समझ में आ गया ना? ये ऐसे दो वर्ड हैं, गवर्नर जनरल और अटॉर्नी जनरल, जिनके दोनों पक्षों में से किसी एक का प्लूरल बनाकर हम कंपाउंड वर्ड का प्लूरल बना लेते हैं, दोनों में से किसी एक का। तो सभी को I think समझ में आ गया होगा। आप सभी स्क्रीनशॉट लें, जो दिक्कत हो सभी बताएं, स्क्रीनशॉट लें सभी। ये क्लास उन सभी स्टूडेंट्स के लिए डिवोटेड है जो TET, CTET, super TET, any types of competitive exam which is related from teachers or other exams such as SSC, CHSL, 10 plus 2, CDS, NDA, Air Force, Navy, इन सभी में पूछे जाने वाले प्रश्नों के लिए अत्यंत महत्वपूर्ण है। आप बराबर प्रैक्टिस सेट वगैरह करते होंगे तो इस तरीके के नाउन्स पाएंगे। अभी मैं बताऊंगा कि कैसे क्वेश्चन फॉर्म होते हैं, तो थोड़ा हम कॉन्सेप्ट सीख लें फिर क्वेश्चन फॉर्म कराएं, नहीं तो पता चला मैंने क्वेश्चन फॉर्म कराना शुरू कर दिया और आपको कॉन्सेप्ट नहीं पता है तो आप बेहतर नहीं सीख पाएंगे। चलिए यहाँ पे आपको कुछ नाउन्स दिए हैं, जैसे plural of letters, numbers and abbreviations. Plurals of letters, number and abbreviations. तो यहाँ पे ध्यान दीजिएगा कि जो हमारा एब्रीविएशंस लेटर्स है, इन सब का प्लूरल बनाते समय हम एपास्ट्रोफी एस की मदद लेते हैं। किसकी मदद लेते हैं, जरा ध्यान से देखें, एपास्ट्रोफी एस की मदद लेते हैं, ठीक है ना। और ये हमारा क्या बन जाता है, प्लूरल बन जाता है। अब प्रश्न इसमें कुछ ऐसे बनेंगे, mind your P's and Q's, यानी कि आपने हमको ये जो है ए टू जेड लिख के दिया या फिर कुछ ऐसा लेटर लिख के दिया जिसमें दो चार पैराग्राफ हैं, कई बार पी और क्यू प्रयोग हुए हैं, उसमें आपने पी और क्यू का लिखने की शैली खराब की है, तो मैं कहूंगा कि आप अपने पी और क्यू पर ध्यान दें, ठीक है ना। ऐड टू फाइव्स, दो बार पांच एंड फाइव टू, और पांच दो बार, दो बार पांच, दो को पांच बार, यानी कि ऐसे नहीं समझ में आ रहा होगा तो five plus five and two plus two plus two plus two plus two, यानी कि इस बार जोड़ने के लिए बोल रहा है। तो यहाँ पे देखिए एक से अधिक बार लिखा गया है टू और एक से अधिक बार लिखा गया है फाइव, तो इस कंडीशंस में add two fives and five twos, है ना। समझ में आ रही बात। Do dot your I's and cross your T's, कुछ आपने लिखा है एक लाइन जिसमें टी और आई दोनों लिखा हुआ है, मैंने कहा आई को आप क्रॉस करो, टी को डॉट करो, इस तरीके से। और क्लास अगली जो भी बातें हैं हमारी वो नेक्स्ट क्लास में होंगी। इतनी सारी बातें आप एकदम दिमाग में रखिए और ध्यान से पढ़िए, समझते चलिए। क्लास में बने रहेंगे तो आपको बहुत कुछ मिलने वाला है rb classes से। नेक्स्ट स्लाइड केवल देख लीजिए क्या हमें अगली बार पढ़ना है।
क्या पढ़ना है? Plural of words borrowed from the foreign languages, यानी ऐसे बहुवचन जो हमारे, ऐसे वर्ड्स जो हमारे फॉरेन वर्ड से, फॉरेन लैंग्वेजेस से लिए जाते हैं, जैसे फॉरेन लैंग्वेज लैटिन हुआ, ग्रीक हुआ, है ना। तो हम इसकी चर्चा नेक्स्ट वीडियो में करेंगे। तब तक के लिए सभी को धन्यवाद। क्लास में बने रहें, लाइक शेयर सब्सक्राइब करते रहें ताकि हम लोग बेहतर करें आपके साथ। Thank you.